पंद्रा सो चौशट में आजी की दिन विलियम शेक्स्पियर का निधन हुआ था। विलियम शेक्स्पियर इंग्लिश कवी, नाटक कार और अभिनेता थे जो इंग्लिश भाषा के महत्तुपूर्ण और प्रिसिद्न लेखकों में से एक थे। उन्हें इंग्लिंड का राष्ट्री कवी और बॉर्ड आफ एवन भी कहा जाता है। जैसी रचनाएं अंग्रेजी साहित में शेक्स्पियर के नायाब नाटक हैं। 1858 में आजी के दिन बिहार की ओर से प्रथम सो तंतरता संग्राम का नित्रत्य करने वाले महान करांतिकारी बाबू कुवर्ड सिंग का निधन हुआ था। 1857 में अंग्रेजों को भारत से भगाने के लिए हिंदू और मुसल्मानों ने मिलकर कदम बढ़ाया। मंगल पांडे की बहादूरी ने सारे देश में विप्डव मचा दिया। बिहार की दानापुर रेजिमेंट, बंगाल के बैरकपुर और रामगड के सिपाहियों ने बगावत कर दी। मेरट, कानपुर, लकनव, इलहाबाद, जहांसी और दिल्ली में भी आग भड़क उठी। ऐसे हालात में बाबू कुवर सिंग ने भारती सैनकों का निक्त्र किया। बाबू कुवर सिंग ने रीवा के जमीदारों को एकत्र किया और उन्हें अंग्रेजों से युद्ध के लिए तैयार किया। लडाई के दोरान अंग्रेजों की गोली लगने पर कुवर सिंग ने अपना हाथ काट कर गंगा नदी को समर्पित कर दिया था। 1984 में आजिक दिन अमेरिका की स्वास्त मंतरी मार्गेट हैकलर ने एट्स वायरस के खोज की गोशना वश्चंगटन में की थी। ये वायरस मानों में पाई जाने वाले कैंसर वायरस HTLV3 की एक किस्म है। एट्स या Acquired Immune Deficiency Syndrome प्रतिरक्षा तंद्र को कम कर देता है जिसकी वज़े से इस से पिर्ट व्यक्ति में भैंकर रूप ले सकती है। अमेरिका में 1980 में इस विमारी के सामने आने के बाद अब तक दुनिया भर में लगभग धाई करोड लोग इस वायरस से मारे जा चुकी हैं। डक्षिन अफरीका में जहां ये एक महामारी का रूप अख्तियार कर चुका है सिर्फ साल 2001 में ही एट्स से 20 लाक लोग मारे गए थी। अब तक अर्बो रुपए खर्च किये जाने के बाद भी एट्स का कोई टीका नहीं ढूंडा जा सका है। 1985 में आजी के दिन अमेरिकी कूल डिंक्स कंपनी कूका कोला ने 99 साल बाजार में रहने के बाद इसी दिन एक नए फॉर्मूले के साथ नया कोप औभोकताओं के सामने पेश किया। ये कुका कोला कंपनी के लिए बाजार में बहुत बड़ा खत्रा उठाने की तरह था। कंपनी खुद स्विकार करती है कि उसका इरादा उपभोकताओं की नाराज़गी मूल लेना नहीं था। बलकि वो उन्हें लोगों को एक नया प्रोडक्ट देना चाहते थी। बहरहाल कंपनी को लगबग तीन महीने की विरोत के बाद उसे वापस लिना पड़ा। 1992 में आज एक दिन बॉलिवुड के मशुहूर फिल्म नर्देशक सत्जीत औरेका ने धन हुआ था। यथार्त वादी धारा की फिल्मों को नई दिशा देने के लाबा साहित चित्रकला जैसी अन्य विधाओं में भी सत्जीत रे में अपनी प्रतिभा का परचा दिया था। साहित और बॉलिवुड में अपनी युगदान के लिए सत्जीत रेको भारत रत्न, पद्म विभूशन, दादा सहाफ फाल के पुरसकार से नवाजा गया था। और 2005 में आज एक दिन पहला वीडियो यूट्यूब पर अपलोड किया गया। यूट्यूब एक साजा वेबसाइड है जहां उपयोग करता वेबसाइड पर वीडियो देख सकता है और वीडियो अपलोड कर सकता है। यूट्यूब की स्थापना चैड हरले, स्टीव चेन और जावेद करीम ने मिलकर की थी। यूटूब में पहला वीडियो जावेद करीम ने अपलोड किया था